हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का स्टडी Concept पर। स्टडी Concept पर मेरा ये पहला वीडियो है और Indian history पर बेस्ड मैं MCQ series आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसमें 10 क्वेश्चन रहेंगे। जो 10 क्वेश्चन हैं वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि आपको रेलवे, बैंक, एसएससी और, अ, बाकी सभी अन्य व्यापम के एग्ज़ाम हैं, उन सब में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। तो यदि आपको मेरा ये, अ, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए, उसको क्लिक करना मत भूलिएगा, क्योंकि बेल आइकन को जब आप क्लिक करेंगे तो आपको उसके हमारे जो चैनल है उसके लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहेंगे। स्टडी Concept पर मध्यप्रदेश का इतिहास, इससे रिलेटेड PDF series अवेलेबल है, जिसमें प्रागैतिहासिक काल, प्राचीन काल, मध्यकालीन और आधुनिक काल, इनका इतिहास, आधुनिक काल का इतिहास उपलब्ध है, जो कि शॉर्ट नोट सीरीज़ PDF के माध्यम से अवेलेबल है। और ये सेवन PDF का एक बंच है और इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण कब किया था? तो इसका सही उत्तर है ग्यारह सौ पचहत्तर। ग्यारह सौ पचहत्तर में मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण किया था और ये आक्रमण किया था मुल्तान पर। पहला आक्रमण जो था वो मुल्तान राज्य पर किया था और उस समय जो मुल्तान के मुस्लिम शासक थे वो थे करमात जाति के। करमात जाति के मुस्लिम शासक जो थे वो उस समय मुल्तान पर उनका राज्य था, करमात जाति के। अगला क्वेश्चन है, किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? जो मुगल वास्तुकला थी उसका स्वर्णकाल किसके काल को कहा जाता है? अब आपके सामने ऑप्शन है अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो इसका सही उत्तर है वो है शाहजहां। शाहजहां के काल को मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें कुछ प्रमुख इमारतें हैं जिनका निर्माण किया गया था, जैसे ताजमहल, ताजमहल आगरा, लाल किला दिल्ली, मोती मस्जिद दिल्ली, मोती मस्जिद भी दिल्ली में, और जामा मस्जिद दिल्ली में, और ताजमहल आगरा। अब दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो आगरे का लाल किला है, जो आगरा में है, उसका निर्माण किसने करवाया था? उसका निर्माण करवाया था अकबर ने। तो जो आगरे का लाल किला है उसका निर्माण करवाया था अकबर ने, और जो दिल्ली का लाल किला है उसका निर्माण करवाया था शाहजहां ने। तो इसलिए जो मुग़ल काल है उसको, मुग़ल काल में जो शाहजहां का काल है उसको स्वर्ण काल कहा जाता है, क्योंकि इस समय जो वास्तुकला थी वो अपने चरमोत्कर्ष पर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर कब आक्रमण किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर कब आक्रमण किया था? सात सौ ग्यारह, सात सौ बारह, सात सौ तेरह या फिर सात सौ चौदह। तो इसका सही उत्तर है सात सौ बारह। सात सौ बारह में मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण किया था और उस समय जो सिंध के राजा थे, सिंध में राजा दाहिर थे, राजा दाहिर, राजा दाहिर थे सिंध के, सिंध में जिनका राज था। तो ये, और ध्यान देने वाली बात यह है कि यह अरबों का पहला आक्रमण माना जाता है। जो अरब थे उनका पहला आक्रमण जो माना जाता है वो मोहम्मद बिन कासिम के 1712 के आक्रमण से भारत पर माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में है? लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में है? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर कर्नाटका? तो इसका सही उत्तर है उड़ीसा। उड़ीसा के भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर में ये लिंगराज मंदिर स्थित है और इसको जजाति केसरी ने बनवाया था। जो राजा जजाति केसरी थे उन्होंने बनवाया था। इसको कब बनवाया था? इसको बनवाया था ग्यारहवीं शताब्दी में या एलेवेंथ सेंचुरी में इसको बनवाया गया था। लेकिन इस मंदिर के कुछ साक्ष्य जो हैं या जो कुछ हिस्से हैं वो चौदह सौ वर्ष पुराने माने जाते हैं। कुछ जो हिस्से हैं वो चौदह सौ वर्ष पुराने हैं। तो इसका निर्माण तो किया था ग्यारहवीं शताब्दी में और जो राजा थे वो राजा जजाति केसरी ने बनवाया था इसको, और इसके जो कुछ हिस्से हैं वो चौदह सौ वर्ष पुराने हैं। अगला क्वेश्चन है, नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है? जो नटराज की कांस्य मूर्ति है वो किस वंश से संबंधित है? चोल, चेर, पांड्य या फिर राष्ट्रकूट। ये वंशों के नाम दिए हैं जो अलग-अलग वंश हुए जो कि दक्षिण भारत में राज्य करते थे। तो ये मैप में देखिए आप, मैप में ये यहाँ पर चोल, ये जो केरल का जो हिस्सा है उसमें जो है वो चेर निवास करते, चे, चेर वंश का शासन था और यहाँ पर थी चोल डायनेस्टी और सबसे नीचे थे ये जो तमिलनाडु वाला एरिया है उसमें थे पांड्य, पांड्य वंश। और ये राष्ट्रकूट यहाँ पर ये है, ये राष्ट्रकूट जो कि गोदावरी और कृष्णा नदी के बीच में जिनका शासन चलता था और इनकी राजधानी थी मान्यखेट। और ये यहाँ पर है चोल डायनेस्टी और चेर डायनेस्टी केरला में और तमिलनाडु में पांड्य वंश। तो ये जो का जो नटराज की कांस्य मूर्ति है, नटराज की कांस्य मूर्ति का संबंध है चोल वंश से। तो इसका सही उत्तर है कि नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है, तो वो है चोल डायनेस्टी से। तो जो चोल डायनेस्टी थी वो काफ़ी पुरानी डायनेस्टी है। थर्ड और फोर्थ सेंचुरी में जो पांड्य और चेर थे, पांड्य और चेर इन दोनों वंशों के कारण, जो पांड्य और चेर थे इन दोनों वंशों के कारण चोल वंश का पतन हो गया था। लेकिन जो नवीं शताब्दी थी, नाइन्थ सेंचुरी, नवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में इनका पतन हो गया था। लेकिन नाइन्थ सेंचुरी के उत्तरार्ध, मतलब जो बाद वाला हिस्सा है नाइन्थ सेंचुरी का, नवीं शताब्दी का, उसमें इनका जो है वो पुनः वर्चस्व बढ़ गया था। और इसका वर्चस्व का जो श्रेय है इसका जो वर्चस्व का श्रेय है वो जाता है विजयालय को। जो विजयालय था उसने पुनः जो है वो चोल वंश की स्थापना की थी और उसने तंजौर को अपनी राजधानी बनाया था। तंजौर तंजौर को अपनी राजधानी बनाया था। और इसमें कुछ प्रमुख राजा हैं जो कि पूछे जाते हैं एग्जाम में कि राजराज प्रथम का संबंध किस वंश से है, तो राजराज प्रथम का संबंध चोल डायनेस्टी से है। अगला क्वेश्चन है अमोघ वर्ष। अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित है? अमोघ वर्ष नाम का एक राजा हुआ करते थे, हुआ करता था, तो जो इनका संबंध पूछा है कि किस वंश से है, राष्ट्रकूट, चोल, चेर, पांड्य। तो जैसा कि अभी देखा हमने, ये चेर यहाँ पर केरला में, ये पांड्य वंश नीचे तमिलनाडु में, चोल वंश है और ये राष्ट्रकूट वंश। तो ये चारों वंश के बारे में इस डायग्राम से आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। और इसका जो उत्तर है कि जो अमोघ वर्ष थे, जो अमोघ वर्ष जो थे उनका जो संबंध था वो राष्ट्रकूट वंश से था। राष्ट्रकूट डायनेस्टी को ये बिलोंग करते थे अमोघ वर्ष। और अमोघ वर्ष ये इसके संस्थापक थे, संस्थापक थे राष्ट्रकूट डायनेस्टी के। राष्ट्रकूट डायनेस्टी के संस्थापक कौन थे? अमोघ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खां और थानेश्वर किसके दरबार में थे? जहांगीर, शाहजहां, अकबर या फिर औरंगजेब? तो इसका सही उत्तर है अकबर। ये तीनों ही अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खां और थानेश्वर, ये अकबर के दरबार में थे। ये तीनों ही अकबर के दरबार में थे। कौन? अब्दुल कादिर बदायूं, नकीब खां और थानेश्वर। इतिहास में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है और ये अकबर के दरबार में हुआ करते थे। अगला क्वेश्चन है किताबुल हिंद की रचना किसने की? किताबुल हिंद की रचना किसने की? अलबरूनी, अमीर खुसरो, इब्न बतूता और बलबन। इनमें से किसने किताबुल हिंद की रचना की? तो इसका सही उत्तर है अलबरूनी। अलबरूनी ने किताबुल हिंद की रचना की थी। और अलबरूनी ने ही सर्वप्रथम भारतीय संस्कृति का अध्ययन किया था और अलबरूनी महमूद गजनबी के साथ आया था। महमूद गजनबी, महमूद गजनबी और मोहम्मद गौरी दोनों ही अलग-अलग महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं हमारे इतिहास में। तो ये महमूद गजनबी अलग हैं और मोहम्मद गौरी अलग हैं। कई बार इनमें कन्फ्यूज़न होता है कि मोहम्मद गजनबी और महमूद मोहम्मद गौरी एक ही थे, लेकिन ऐसा नहीं है। जो महमूद गजनबी थे, महमूद गजनबी भारत पहले आए थे, यानी मोहम्मद गौरी से पहले एक हज़ार ईस्वी के आसपास महमूद गजनबी आए थे भारत, और फिर आया था मोहम्मद गौरी। तो जो अलबरूनी थे वो किसके साथ आए थे? महमूद गजनबी के साथ भारत आया था और उन्होंने किताबुल हिंद, ये जो बुक है बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है, किताबुल हिंद, किताबुल हिंद की रचना किसने की थी? अलबरूनी ने। अगला क्वेश्चन है अलाई दरवाज़ा। अलाई दरवाज़ा किसका प्रवेश द्वार है?
है ना। अलाई दरवाज़ा जो है वो किसका प्रवेश द्वार है? कुतुब मीनार का, जामा मस्जिद का, लाल किले का या फिर ताजमहल का? तो अलाई दरवाज़ा जो है वो कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार है। कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार जो है वो अलाई दरवाज़ा है। अलाई दरवाज़ा कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार है और ये तेरह सौ ग्यारह, तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था इसको। अलाउद्दीन खिलजी ने इसका निर्माण करवाया था अलाई दरवाजे का, और ये कुतुब मीनार का हिस्सा है। कुतुब मीनार में जो है सबका पार्टिसिपेशन है। जैसे कि हम इतिहास जब हम पढ़ते हैं तो स्लेव डायनेस्टी में कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर इल्तुतमिश ने भी कुछ इसमें निर्माण कार्य करवाए थे। तो इस तरीके से जो स्लेव डायनेस्टी वो आगे बढ़ती है और अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा कुतुब मीनार में अलाई दरवाजे का निर्माण तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत, बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली, सबसे शक्तिशाली जो राजा है वो किसे बताया है? बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया है? कृष्णदेव राय को, राणा सांगा को, उपर्युक्त दोनों को या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर है कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय जो थे ये विजयनगर साम्राज्य के सबसे महान राजा हुआ करते थे। जो विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य, इन ये दोनों ही साम्राज्य जो थे वो मोहम्मद बिन तुगलक के समय, जो मोहम्मद बिन तुगलक थे, जो तुगलक डायनेस्टी थी, उसमें मोहम्मद बिन तुगलक के समय पर बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य, इन दोनों का ही उद्भव हुआ था दक्षिण में। जो भारत का जो दक्षिण, दक्षिणी क्षेत्र है उसमें इन दोनों ही का उदय हुआ था, बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य का। तो विजयनगर साम्राज्य के ये सबसे महान राजा थे और उनका जो राज्य है वो तमिलनाडु, केरल, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटका और आंध्र प्रदेश, मतलब बहुत ही काफ़ी बड़ा क्षेत्र था कृष्णदेव राय का, यहाँ तक फैला हुआ था। और बाबर ने इन्हीं को जो है वो सबसे शक्तिशाली राजा कहा है। और कृष्णदेव राय के ही दरबार में जो थे वो थे तेनालीराम। दरबार में कौन था? तेनालीराम। तेनालीराम की कहानियाँ आपने भी सुनी होंगी। तेनालीराम इन्हीं के दरबार में थे। कृष्ण के, किसके? कृष्णदेव राय के। कृष्णदेव राय के दरबार में थे तेनालीराम। तो दोस्तों ये रहा वीडियो टेन क्वेश्चंस का। मुझे उम्मीद है आपने इनसे ज़रूर कुछ आ, सीखा होगा और आगे आने वाले एग्ज़ाम में आपको इससे हेल्प मिलेगी। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और इसमें जो भी कमियां हैं मैं उनको आगे नेक्स्ट वीडियो में दूर करने की कोशिश करूँगी। तो प्लीज़ कमेंट्स के माध्यम से बताइए कि इसमें जो भी कमियां हैं मैं उनको दूर करने की कोशिश ज़रूर करूँगी। लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे करती हूँ मैं कि बाबर और राणा सांगा, बाबर और राणा सांगा के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था, ये आपको बताना है। इसका आंसर आपको बताना है कि बाबर और राणा सांगा के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था और कब हुआ था। युद्ध का नाम बताना है और ये कब हुआ था ये भी आपको बताना है, किसके, बाबर और राणा सांगा के मध्य। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। Thank you very much. Thank you for watching this video.